Hello and welcome to Sports Tak. Team India T twenty world cup जीती और अब अपने देश वापस भी आ गई है, जश्न भी मन गया, लेकिन उस बीच कुछ चीजें ऐसी निकल कर आई हैं जो सुनकर लोग थोड़े से हैरान परेशान हो गए। आपको पता है कि जिस तरीके से मुंबई में जश्न का आयोजन हुआ और वहां पर फाइनल जो जश्न था वो मनना था वानखेड़े में, जहां पर खिलाड़ियों से भी बातचीत करी और वहां पर विराट कोहली ने कुछ ऐसी चीजें बताई जिन्हें सुनकर जो इंडियन क्रिकेट फैंस थे थोड़े से हैरान हुए, परेशान हुए और फिर उनकी नजर में टीम इंडिया की इज्जत और भी बढ़ी, क्योंकि ये आप माने कि टीम इंडिया किस सिचुएशन से आकर ये WORLD CUP जीती है। विराट कोहली ने बातचीत करते हुए वहां पर बताया कि कैसे एक वक्त पर लगा कि जो हो रहा है, तकरीबन हम बात कर रहे थे यार कि लगातार हम साल गिनते आ रहे थे यार कि 10 साल हो गए, 11 साल हो गए, और टीम इंडिया को एक वक्त पर लगा कि फिर से ये WORLD CUP अब हाथ से फिसल गया। और ये कब लगा होगा आपको पता है कि हेनरिक klaasen ने जब अक्षर पटेल की उस ओवर में वो पिटाई की थी तो उसके बाद विराट कोहली ने माना कि हमें लगा यार कि एक बार फिर वही हो रहा है, हमने मेहनत सब कुछ करी लेकिन फिर से शायद WORLD CUP अब हाथ से निकल जाएगा। लेकिन उसके बाद जो टीम इंडिया का कमबैक रहा, जो लास्ट के 5 ओवर्स रहे, जिस तरीके से गेंदबाजी हुई, बड़ी जबरदस्त टीम ने कमबैक किया। और इसी दौरान विराट ने एक और लम्हे का जिक्र किया जहां पर उन्होंने बताई चीज और वो रिलीफ की बात थी, क्योंकि आपको पता है कि विराट और रोहित, और उन्होंने बताई कैसे ये दोनों खिलाड़ी लगातार, कभी जब विराट कप्तान रहे रोहित सीनियर प्लेयर थे, फिर रोहित कप्तान बने, अब तो विराट सीनियर प्लेयर है, तो उन्होंने बताई वो चीज कि कैसे एक ही चीज वो दोनों चाहते थे, वो थी WORLD CUP की ट्रॉफी जीतना। और फिर आपको तस्वीर याद आती है, वो विजुअल्स याद आते हैं जब विराट और रोहित गले लगते हैं और रो पड़ते हैं। तो उन्होंने ये भी बताया कि कैसे वो इमोशंस को काबू नहीं कर पाए और दोनों खिलाड़ी रो पड़े और वो कहीं ना कहीं एक सेंस ऑफ रिलीफ था कि भाई फाइनली हमने कर दी ये चीज। अब बात करते हैं कि विराट कोहली, आपको पता है कि भाई जबरदस्त प्लेयर और जो हम कहते हैं कि जनरेशनल टैलेंट, और इसी तरीके से जो उन्होंने मैच की भी बात करनी कि मैच कैसे फंसा और आखिर में हमें लगा कि हम कहीं फिर से ट्रॉफी से जो है वंचित न रह जाएं। वहां पर नो डाउट हार्दिक पांड्या की परफॉर्मेंस तो सबको याद है, लेकिन हमें नहीं भूलना होगा जसप्रीत बुमराह को। और विराट ने ये इंश्योर किया और उन्होंने पूरे वानखेड़े में जितने क्राउड से उन्होंने कहा कि भाई आप लोग खड़े होकर तालियां बजाइए जसप्रीत बुमराह के लिए, क्योंकि इन्होंने पूरे WORLD CUP में टाइम एंड अगेन हमारे लिए वो डिसाइसिव स्पेल्स, वो डिसाइसिव गेंदें डाली जहां से हम वो मैचेस जीतते हैं और हम WORLD CUP जीत पाए। तो जसप्रीत बुमराह की विराट कोहली ने बड़ी तारीफ करी और जिस तरीके से उन्होंने वहां पर बताया भी कि भाई हम एज एन इंडियन क्रिकेटर्स और इंडियन क्रिकेट टीम लकी हैं कि जसप्रीत बुमराह हमारे लिए खेलते हैं। और ये थोड़ा सा एक शिफ्ट भी है इंडियन क्रिकेट में जहां पर हम बल्लेबाजों को ज्यादा सेलिब्रेट करते हैं, तो विराट कोहली ने मेक, मेक श्योर किया कि आपके पास जब इस तरीके का गेंदबाज है तो उसकी भी बात दुनिया में उतनी ही होनी चाहिए। साथ ही अपने रिटायरमेंट पर उन्होंने ये कहा कि भाई अब हम ये मानते हैं कि शायद जो एक बोझ था हमारे ऊपर भी, जो एक्सपेक्टेशंस का बोझ था, तो हमने फाइनली वो चीज डिलीवर की है और अब आने वाली जो जनरेशन है वो तैयार है, यंग players तैयार हैं, आईपीएल में वो टैलेंट देखते आते हैं, जो उन्होंने बताया भी था जब पोस्ट मैच जब वो प्लेयर ऑफ द मैच बने थे फाइनल में, तब उन्होंने वहां पर जिक्र किया था, तो उन्हें यही बात कही कि भाई अब यंगस्टर्स का टाइम है, वो लगातार अच्छा कर रहे हैं, तो उनको उम्मीद यही है कि भाई अब आने वाले वक्त में उसी तरीके से इंडियन जो यंगस्टर्स हैं वो आगे लेकर जाएंगे और टीम को जो है फिर से ऐसे ही जो है चैंपियन बनाते रहेंगे और इतना इंतजार नहीं करना पड़ेगा। तो ये कुछ इंटरेस्टिंग चीजें थी जो विराट कोहली ने वहां पर डिस्कस करी वानखेड़े में, जिसमें सबसे हैरान करने वाली चीज ये कि एक वक्त पर टीम इंडिया को भी ये लग रहा था, जो शायद हर एक इंडियन क्रिकेट फैन को लग रहा था कि यार फिर वही हो रहा है, इतना अच्छा खेला पूरा टूर्नामेंट और WORLD CUP FINAL में हम कहीं हार ना जाएं। वो 19 नवंबर का दुख दर्द पीड़ा वाली जो बातें थी वो टीम इंडिया के माइंड में भी आ गई थी। लेकिन सोचिए वहां पर क्या कैरेक्टर शो किया है टीम ने, कप्तान ROHIT SHARMA, bowling group, fielding side अगर हम बात करें तो सूर्य कुमार यादव का वो कैच, तो वहां पर टीम इंडिया ने कहीं ना कहीं हारी हुई बाजी पलट दी। तो अपने आंसू, रोहित विराट के आंसू, टीम इंडिया जब उनको लगा कि मैच हार गया, जसप्रीत बुमराह की ग्रेटनेस और कैसे अब टीम यहां से चाहती है कि भाई बार बार ये खिताब जीतें और ये खिताब जो है भारत के हिस्से में आते रहें, इन पर विराट कोहली ने बात करी थी। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई हो। अगर पसंद आई हो तो लाइक भी करें, शेयर भी करें और स्पोर्ट्स तक को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें।